हमारे देश में इन दिनों तेजी से महंगाई बढ़ रही है। घरेलू गैस सिलेंडर से लेकर पेट्रोल डीजल घरेलू सामान समेत लगभग सभी जगह महंगाई का असर दिख रहा है और इसे लेकर लोगों में काफ़ी रोष भी दिखाई दे रहा है। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि इस समय भारत की स्थिति वाकई विकराल दिख रही है। कोरोना और रूस यूक्रेन के कारण आज भारत में महंगाई तो है ही, लेकिन इस बीच बेरोजगारी की समस्या ने भी लोगों को परेशान कर रखा है। साथ ही लोगों की आय में भी बढ़ोतरी नहीं हुई है। इस समस्या से निपटने के लिए सरकार भी अपनी तरफ से पूरे प्रयास भी कर रही है। वहीं बढ़ती महंगाई को कम करने के लिए आरबीआई यानी भारतीय रिजर्व बैंक ने भी एक बेहतर कदम उठाया है, जिसकी आशा अगले महीने लगाई जा रही थी। तो आइए जानते हैं कि आरबीआई के द्वारा क्या बड़ा फैसला लिया गया है। नमस्कार, मैं सुमित और आप देख रहे हैं Media Darbar. भारतीय रिजर्व बैंक ने अपना रेपो रेट में बढ़ोतरी कर दी है। रिजर्व बैंक ने अपनी रेपो रेट को 4% से बढ़ाकर 4.40% कर दिया है। अगर आपको रेपो रेट का मतलब नहीं पता तो हम आपको बता देते हैं कि हमारी रिजर्व बैंक जो देश के अन्य बैंकों को कर्ज देती है, उसके जो कर्ज की दर होती है उसे हम रेपो रेट कहते हैं और अब इस दर को भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा बढ़ा दिया गया है। इसके साथ ही आरबीआई ने सीआरआर यानी नगद आरक्षित अनुपात को 0.50% से बढ़ाकर 4.5% कर दिया है, जिसके बाद बैंकों को अतिरिक्त राशि आरबीआई के पास रखनी होगी। आसान भाषा में कहूं तो सीआरआर जमाकर्ताओं के पैसों का वह प्रतिशत है जो कमर्शियल बैंक को रिजर्व बैंक के पास रखना पड़ता है। अब आप यह भी जान लीजिए कि इस रेपो रेट के बढ़ने से जिस बैंक दर पर लोगों को पहले लोन मिलता था, अब उसमें बढ़ोतरी हो जाएगी, जिसके बाद आपकी ईएमआई में बढ़ोतरी होगी। साथ ही आपके होम लोन, कार लोन और पर्सनल लोन लेना भी महंगा पड़ जाएगा। वैसे रिजर्व बैंक के द्वारा इससे पहले भी बढ़ाया जाना था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण देश में काफी विकराल स्थिति उत्पन्न हो गई थी। अगर उस समय इसे बढ़ाया जाता तो बैंक रिजर्व बैंक से लोन नहीं लेते, जिससे बैंकों के पास पैसा उपलब्ध नहीं होता। देश के सभी बैंकों को आसानी से लोन उपलब्ध होते रहे, इसलिए इसे रिजर्व बैंक के द्वारा ब्याज दर में बढ़ोतरी नहीं की गई थी। और अब जब रेपो रेट में बदलाव किया गया है तो देश में बहुत सारे बदलाव होने तय हैं। अब आप यह सोच रहे होंगे कि रेपो रेट में बढ़ोतरी होने से महंगाई तो बढ़ेगी, लेकिन ऐसा नहीं है। इसे आप ऐसे समझिए कि लोन देने में जब कमी आएगी तब बाजार में भी अनेक वस्तुओं समेत जमीन जायदाद की खरीद में भी कमी आएगी। जब खरीद में कमी आएगी तो महंगाई में भी थोड़ी बहुत कमी आएगी। वहीं अगर हम इसके दूसरे पहलू पर ध्यान दें तो कर्ज लेने वालों पर इसका भी कुछ ना कुछ असर जरूर पड़ेगा। हालांकि रिजर्व बैंक ने महंगाई को थामने के इरादे से कदम उठाया है, लेकिन यह एक बड़ा प्रश्न बना रहेगा कि ऐसा हो पाता है कि नहीं। यह प्रश्न इसलिए भी उठा रहेगा क्योंकि उस समस्या का हल होता नहीं दिखता जिनके चलते महंगाई बढ़ रही है।
इन कारणों में एक बड़ा कारण यूक्रेन और रूस के बीच चल रहा युद्ध भी है। फिलहाल यह तो कोई नहीं जानता कि युद्ध कब खत्म होगा। अगर ये युद्ध और अधिक लंबा खिंचा तो पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था पर जो संकट उपजा है वह जस का तस बना रह सकता है। हालांकि इन हालातों के कयास पहले से लगाने शुरू हो चुके थे, जब कुछ समय पहले यूक्रेन और रूस के बीच युद्ध छिड़ा था। हम आपको बता दें कि यह हाल केवल भारत में नहीं बल्कि दुनिया भर में बने हुए हैं। उदाहरण के लिए श्रीलंका और कई अफ्रीकी देश हैं जिसके हालात इस समय काफी विकराल हो चुके हैं। वहीं रिजर्व बैंक के द्वारा रेपो रेट बढ़ाए जाने के बाद वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा है कि मुझे आरबीआई के नीतिगत ब्याज दर बढ़ने से हैरानी नहीं है, लेकिन दर वृद्धि का समय एक आश्चर्य की तरह था। उन्होंने कहा कि लोगों को लग रहा था कि यह काम किसी भी तरह किया जाना चाहिए था। आश्चर्य इसलिए हुआ कि यह फैसला मौद्रिक नीति समिति यानी एमपीसी की दो बैठकों में बीच हुआ था। तो यह थी रिजर्व बैंक के द्वारा रेपो रेट बढ़ाए जाने को लेकर हमारी पूरी जानकारी। आपका इस मामले को लेकर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए Media Darbar. धन्यवाद।